hello friends, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इस neck design के ऊपर, जिसको मैंने सिर्फ piping और बटन के साथ ब्यूटीफुल सी लुक देनी है। दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे पेस्टिंग ली हुई है जो मेरी तेरह इंच की लंबाई में है और पाँच इंच इसकी चौड़ाई ली है मैंने डबल फोल्ड करके। अब यहाँ पे मैं अपने नेक का जितना मेरा नेक रेडी है उस हिसाब से मैं निशान लगा लूँगी। मैं पौने तीन इंच पे ये निशान लगा रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग रख लीजिएगा। और नीचे को मैंने इसकी डीपनेस जो साढ़े सात इंच ली हुई है और इसको भी मैंने यहाँ पे पौने तीन रख के नीचे से भी यहाँ पे एक सीधी लाइन लगा देनी है। अब देखिए यहाँ पे मैं पाँच इंच का मार्क लगाऊंगी एक इस तरह से, और इधर से हमें इसको एक इंच पे निशान लगा के इस तरह से एक सीधी लाइन लगा देनी है नीचे तक, और इस लाइन को आप नीचे तक ही लगा लीजिएगा दोस्तों। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ से मुझे इसकी राउंड शेप देनी है, आप अपने अकॉर्डिंग अपनी राउंड शेप दे लीजिएगा। और अब यहाँ बाहर से भी मैं एक एक इंच पे मार्कर लगा लूँगी थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस तरह से। और यहाँ इसके कोने में से भी हमें एक इंच पे मार्क करना है, इसको इस तरह से मिला के ऊपर तक हमें इसको मिला देना है। ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल, और इसको यहाँ तक राउंड शेप देनी है। और यहाँ बिल्कुल एक पॉइंट जैसे हम बिल्कुल इसके नज़दीक नज़दीक से हमें कटिंग करनी है और यहाँ पाँच तक पाँच इंच तक ही हमें ये निशान लगाना है। और अब हम इस नेक को कटिंग कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और ये देखिए बिल्कुल इसको यहाँ से बारीक बारीक कटिंग कर देना है। जैसे इंची टेप में एक पॉइंट होता है बस उतनी ही हमें यहाँ पे कटिंग करनी है। ये देखिए इसकी शेप कुछ इस तरह से आएगी। अब हमें इसको अपने फैब्रिक पे प्लेस करना है, जिस फैब्रिक पे हमें इसको अटैच करना है। और ये मेरी पेस्टिंग प्रेस के साथ आसानी से फैब्रिक पे चिपक जाएगी। अगर आपकी ये पेस्टिंग प्रेस से चिपकने वाली नहीं है तो आपने बड़े बखे के साथ यहाँ पे सिलाई करके इसको अटैच कर लेना है। अब देखिए मैं इसके कोनों में यहाँ पे कट लगा दूंगी ताकि हमें फोल्ड करने में इसको कोई भी दिक्कत ना आए। बस इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए पूरे नेक पे हमें अटैच करना है। और ये मैं हर वीडियो में करके बताती हूँ आपको, इसीलिए मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं है इसको। ये देखिए अच्छी तरह से हमें अंदर की तरफ इसको अटैच कर देना है। अब यहाँ पे मैं इसके सेंटर में एक कट लगाऊंगी छोटा सा, इसका सेंटर करके यहाँ पे हमें छोटा सा कट लगा देना है। और जिस Kurti पे हमें इसको अटैच करना है उसके सेंटर में भी हम कट लगाएंगे यहाँ पे। और इसके सेंटर में मैं एक लाइन लगा दूंगी ताकि मुझे पता चलता रहे कि मेरी Kurti का सेंटर क्या है। ये देखिए मैंने यहाँ पे मार्कर के साथ लाइन लगाई हुई है एक।
ये देखिए इसको अब हमने यहाँ पे बड़े बखे के साथ इसको यहाँ पे सिलाई कर देनी है और ये सिलाई हमें नीचे तक अटैच कर देनी है। आप चाहे तो अपने नेक को पिनअप भी कर सकते हो, उसके साथ भी हमारा ये नेक नहीं हिलता जुलता। और यहाँ पे अपनी सिलाई का बखिया अपने बारीक रखना है और इसको हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। जहाँ जहाँ हमारी पेस्टिंग है उसके ऊपर हमें थोड़ा सा किनारे की सिलाई लगानी है पूरे नेक पे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से अच्छे से यहाँ पर भी हम सिलाई कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको निकाल लेंगे। और यहाँ पे जितना हम आधा आधा इंच कपड़ा छोड़ के अपने कपड़े को निकालते हैं, कटिंग करते हैं, उस हिसाब से आपने आधा इंच कपड़ा छोड़ के अपनी कटिंग कर लेनी है। और इसको मैं नीचे तक यहाँ पे अच्छी तरह से कटिंग कर दूँगी। याद रखिए आपकी सिलाई भी ना कटे, ध्यान से आपने कट लगाने हैं दोनों तरफ हल्के हल्के से। और इसको ऊपर से हम छोटे छोटे कट लगा देंगे ताकि हमें फोल्ड करने में कोई भी दिक्कत ना आए। अब इसको हमें इन ये जो कोने हैं इनको किसी चीज़ की हेल्प के साथ अच्छी तरह से बाहर निकाल लेना है आपने। अच्छे से आपने इसके पॉइंट बनाने हैं कोनों के। अब इस पे या तो प्रेस कर लीजिए अच्छी तरह से या फिर बड़े बखे के साथ यहाँ पे सिलाई लगा दीजिए। और ये सिलाई आपने प्रेस के बाद ही लगानी है, खासकर जो बिगनर्स हैं, क्योंकि उनको थोड़ी सी दिक्कत आती है इसकी फिनिशिंग देने में नेक की। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि आपने अपनी नेक को पहले प्रेस कर लेना है अच्छी तरह से। ये देखिए, अब हमारी ये सिलाई लग चुकी है। अब हमें एक पट्टी लेनी है दोस्तों। ये जो मेरी पट्टी है ये मेरी छः इंच लंबाई में है और डेढ़ इंच मैंने इसकी चौड़ाई रेडी की है। और ऊपर से ये पट्टी बंद है। फिनिशिंग से आपने ये पट्टी को रेडी करना है और इसके सेंटर में देखिए यहाँ पे इसको रखना है। बिल्कुल इस तरह से सेट करके आपने यहाँ पे सिलाई लगानी है अपनी नीचे तक। ये देखिए फ्रेंड्स, और मैं इस सिलाई को यहाँ पे डबल करने वाली हूँ क्योंकि मैं कभी भी अपनी स्टिचिंग में रिस्क नहीं लेती, जल्दबाजी नहीं करती। ये देखिए यहाँ से इसको निकाल के हमने इस तरह से इसको सेट करना है इसके ऊपर। अब हमें एक लूप्स लेने हैं, बारीक डोरी मैंने तैयार की है। अगर आपको ये तैयार नहीं करनी आती, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अब छोटे-छोटे हमें लूप लगाने हैं यहाँ पे, क्योंकि मुझे इसमें अपने buttons अटैच करने हैं दोस्तों। ये देखिए इस हिसाब से मैं अपने चार लूप काट लूँगी, क्योंकि मुझे यहाँ पे चार ही बटन लगाने हैं। आप चाहो तो ज़्यादा लूप लगा के ज़्यादा बटन भी लगा सकते हो यहाँ पे। देखिए मैं जूम करके दिखा रही हूँ आपको ताकि आपको अच्छे से पता चलता रहे। और ये साइज़ मेरे बटन का है, उस हिसाब से जिस जितना साइज़ आपका बटन का है उस हिसाब से आपने बाहर की तरफ लूप लगाने हैं अपने। और देखिए मैं पहले चारों लूपों को सेट करूँगी ताकि हमें इसके गैप का अंदाज़ा हो जाए कि अच्छे से लग रहे हैं।
ये देखिए, ये प्रॉपर गैप में चारों लूप मैंने लगा लिए हैं इस तरह से। अब यहाँ पे मैं इसको सिलाई कर दूँगी अच्छे से। ये देखिए, और इसके ऊपर भी मैं अपनी डबल सिलाई लगाऊँगी। इसी को यहाँ से दूसरी तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पे मैं सिलाई लगाऊँगी डबल, और इसको सिलाई को यहाँ से इस तरह से निकाल दूँगी क्योंकि मुझे यहाँ पे अपनी piping लगानी है ऊपर की तरफ भी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे लूप लग के बिल्कुल रेडी है। आप चाहे तो ज़्यादा लूपियाँ भी लगा सकते हो अपने नेक पे। और अब मुझे एक रे फैब्रिक लेना है जिसको मैं यहाँ पे सीधे और से ही इसको सिलाई करूँगी। याद रखिए, ये मैं सीधे कपड़े पे ही सिलाई कर रही हूँ, उल्टा कपड़ा नहीं है, इसको मैं आ, पलटने नहीं वाली हूँ। और इसकी चौड़ाई मैंने डेढ़ इंच ली है दोस्तों, आप दो इंच भी ले सकते हो। अब ये देखिए, इसको मैंने अपने नेक पे अटैच करना है और ये नेक की रॉन्ग साइड है, यानी कि सीधी साइड हमें इस पट्टी को इस तरह से रखना है। और जहाँ पे मैंने सिलाई लगाई है वहीं पे मैं सिलाई लगाऊंगी दोबारा। और जितनी piping आपको बाहर की तरफ दिखानी है उतनी ही सिलाई लगाइएगा, बिल्कुल बारीक piping हमें लगानी है यहाँ पे। और याद रखिए, आपने piping को बिल्कुल भी खींच के नहीं लगाना है, वरना ये आपका नेक जो है हार्ड हो जाएगा। बिल्कुल हल्के हाथों से अपनी piping को भी पकड़ना है, अपने नेक को भी पकड़ना है। इस तरह से हमें अपनी piping को अटैच कर देना है। और ये जो piping लेनी है आपने रेप कपड़े की ही लेनी है, याद रखिए। अब जो आपका एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको थोड़ा-थोड़ा कट कर दीजिए। याद रखिए, आपने नेक भी नहीं काट देना है अपना, कहीं गलती से आपका नेक कट जाए और आप मुझे गालियाँ देते फिरो। अब देखिए, यहाँ पे इस तरह से बारीक piping को निकाल के ये हमें सिलाई जो करनी है कपड़े के ऊपर लगानी है। ये जो मेरा प्लेन कपड़ा है उसके ऊपर मुझे piping पे बिल्कुल भी सिलाई नहीं लगानी है, वरना मेरी फिनिशिंग नहीं आएगी नेक में। और इस तरह से हल्के हल्के हमें धीरे धीरे करके अपनी piping को अटैच करना है दोस्तों। और I hope ये नेक आपको बहुत ही पसंद आने वाला है दोस्तों। अगर पसंद आए थोड़ा बहुत तो प्लीज़ Like के बटन पे ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि हमें इंस्पिरेशन मिलती है अगली अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए कि हमारी वीडियो को भी किसी ने Like किया है दोस्तों। ये देखिए, ये हमारा नेक जो है बन के piping लग के बिल्कुल रेडी है। अब यहाँ पे मैं हैंड स्टिच कर लूँगी और देखिए मैं इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ आपको। ये मेरे पास buttons हैं और ये buttons जो हैं इस Kurti पे लगे हुए ही थे, इसीलिए मैंने ये बटन लगाए हैं। आप चाहे तो प्लेन बटन के साथ भी इसको डिज़ाइन कर सकते हो, या फिर आपकी Kurti में कोई और कंट्रास्ट है उसके उसके मैचिंग के साथ भी आप बटन लगा सकते हो।
और ये देखिए, ये मैं बटन लगा के आपको रेडी करके दिखा रही हूँ। ये मैंने buttons लगा लिए हैं और ये हमारी Kurti की लुक आई है, नेक की लुक आई है और I hope ये चीज़ आपको पसंद आएगी। अब इन दोनों चीज़ों पे मैंने तुरपाई कर लेनी है, हैंड स्टिच कर देनी है, यानी कि अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों। और बेल आइकन के बटन पे ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हम कोई भी वीडियो डालें नहीं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके दोस्तों। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा दोस्तों। और आप हमें Instagram और Facebook page पे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ भी मैं अच्छी अच्छी पिक्स और अच्छे अच्छे डिज़ाइन अपने डालती रहती हूँ, रील्स वीडियो डालती रहती हूँ। और चलिए बातों का सिलसिला तो यूँ ही चलता रहेगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thanks for watching.